Hello friends, welcome to my channel grid method drawing for face. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज अपनी वीडियो। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास जो आज पेंसिल यूज़ होने वाली हैं वो है टोम्बो की mono hundred pencil, highest quality pencil in the world. जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ा नामी ग्रामी नाम है टोम्बो का, जैसे कि आप भी जानते होंगे। यहाँ पर हमें मोनो इरेजर इसके साथ फ्री मिलने वाली है। प्राइसिंग आप देख सकते हैं एक हज़ार अस्सी यहाँ लिखा है। मुझे लगभग दोस्तों नाइन फिफ्टी में ये मुझे मिल गई थी डिस्काउंट के साथ। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम जो है इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसकी पैकेजिंग को खोलने का जो मज़ा है, जी हाँ दोस्तों, मैं लाइफ में पहली बार अपनी जो है मोनो पेंसिल को यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, मोनो हंड्रेड को। और मैं देखना चाहता हूँ दोस्तों इसका जो एक्सपीरियंस है वो कैसा होने वाला है। एंड इससे मैं जो है पूरा जो मेरा नया फेस ड्राइंग है उसको मैं शेडिंग करूँगा दोस्तों। तो बढ़िया तरीके से जो है पहले रिवील करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, देखते हैं दोस्तों। बॉक्स तो वाकई बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों, ऐसा लग रहा है जैसे कि हम एक नए आई आईफोन की जो है अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही मज़ेदार जो है यहाँ पर चीज़ है। ये हमने जो है वहाँ से पन्नी को काटा और ये जो है पेंसिलों को निकाला। भाई वाह, अब इनको दोस्तों गिरा देते हैं अपने बोर्ड के ऊपर। ये लीजिए भाई वाह, मज़ा ही मज़ा है और क्या बात है। पेंसिल सच में दोस्तों बहुत हाई क्वालिटी लग रही है। और यहाँ पर मोनो इरेजर हमें एक फ्री मिल चुका है। अब इतना पैसा खर्च किया है दोस्तों, इतना तो बनता है, राइट। तो ये है दोस्तों हमारी पेंसिलें इतनी सारी, आप देख सकते हैं। पेंसिल की पकड़ जो है देखने में अच्छी लग रही है और हाई प्रिसीजन पेंसिल है ड्राफ्टिंग, यानी कि अब देखते हैं दोस्तों बढ़िया तरीके से कितना जो है चलती है। एफ ग्रेड है हमारे पास यहाँ पे। उसी तरीके से अब पहले ये देखते हैं कि इसमें ना हाईएस्ट डार्क ग्रेड कौन सा है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं वही पेंसिल सर्च कर रहा था कि देखिए हाईएस्ट जो है यहाँ पर हमारे पास वो सिक्स बी जो है पेंसिल है ग्रेड में। जैसे आठ लाइन में टेन बी सबसे डार्केस्ट पेंसिल आती है, यहाँ पर टोम्बो में हमारे पास जो पैकेट में आई है वो सिक्स बी सबसे डार्केस्ट है और सबसे जो लाइटेस्ट है वो है फोर एच, यानी कि फोर एच से लेकर सिक्स बी तक हमें जो है दोस्तों पेंसिल यहाँ पर मिलती है। अब देखते हैं दोस्तों ये लोग, ये पेंसिलें जो है चलती कैसे हैं। उससे पहले शीट हम जो है डिसाइड कर लेते हैं। तो स्ट्रेथमोर की ब्रिस्टल शीट मैं यहाँ पर दोस्तों यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि पेंसिल इतनी महंगी है तो ऑब्वियस सी बात है शीट भी अच्छी खासी ही होनी चाहिए। और तो स्ट्रेथमोर ब्रिस्टल की ये है 400 सीरीज़ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे 400 सीरीज़ है। तो एक शीट इसमें से निकाल के मैं हो चुका हूँ दोस्तों तैयार। एमिनम जो है दोस्तों मुझे बनाना है, क्योंकि मेरा अपना एक पर्सनल जो है आजकल मॉकिंग बर्ड जो गाना चल रहा है दोस्तों, और सच में दोस्तों वो दिमाग में छा रहा था। तो मैंने कहा यार चलो शुरू करते हैं। 10 और 14 बॉक्सेस हमारे ग्रिड में बने हुए हैं। तो सबसे पहले मेरा काम है कि मेरी शीट को मैं पहले हॉरिजॉन्टली इस तरीके से नाप लेता हूं। तो यहाँ पर ज़ीरो मेरा बिल्कुल शीट के फर्स्ट पॉइंट पे, यहाँ पर 27.5 मेरे पास समथिंग ये शीट है, तो लेकिन हम लेंगे 25।
तो ये देखिए दोस्तों, दोनों तरफ मैंने गैपिंग छोड़ने के बाद बीच में जो हमारी विड्थ है वो 25 सेंटीमीटर आ चुकी है। अब हमारा जो अगला काम है वो है कि हमें लंबाई भी जो है अच्छी तरीके से बैलेंस कर लेनी है। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं लगा लेता हूँ मास्किंग टेप, सो दैट जो मेरा बॉर्डर है वो बढ़िया तरीके से मेंटेन रहे और मेरी जो शीट है वो गंदी ना हो मेरे कॉर्नर पे से। तो masking tape is the best portion, best part for all the art lovers. आप बढ़िया तरीके से जो है अपने मास्किंग टेप को यूज़ करिए दोस्तों एंड बढ़िया तरीके से उसको जो है किनारों पे इस तरीके से चिपका करके फिर आप अपना जो काम है वो शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे बॉक्स है वो बन चुके हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 14 boxes vertically and 10 boxes horizontally. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो मेरे पास मेज़रमेंट है वो 2.5 पर बॉक्स मैंने जो है लिया है। अब यहाँ पर एच बी पेंसिल के साथ दोस्तों मैं जो है अपनी ड्राइंग शुरू करूँगा और शुरू करने के बाद दोस्तों हम देखेंगे कि भाई हमारी जो ड्राइंग है वो किस तरीके से बनेगी। क्योंकि सीधी सी बात है दोस्तों, ड्राइंग करने के लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि अपनी जो इतनी महंगी पेंसिलें हैं उनको यूज़ किया जाए। मैंने सोचा यार चलो ड्राइंग तो अपनी एच बी पेंसिल नटराज की पेंसिल से ही कर लेते हैं। देन शेडिंग का जितना भी पार्ट होगा वो सारा हम जो है मोनो हंड्रेड से जो है करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अब हमारी जो ड्राइंग है वो शुरू हो चुकी है। ग्रिड मेथड का सबसे बेस्ट पार्ट यही है कि आप ग्रिड मेथड में कहीं से भी अपनी ड्राइंग को शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर जो है एमिनम की कैप से जो है अपनी ड्राइंग शुरू कर दी है। क्या आपको भी दोस्तों एमिनम के रैप्स अच्छे लगते हैं, उसका म्यूज़िक अच्छा लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों अब एमिनम की ड्राइंग हमारी चलेगी बढ़िया तरीके से, तो हम जो है इसी बात पे वेट करेंगे कि कैसा रिज़ल्ट हमें जो है टोम्बो की पेंसिलें देती हैं। मार्केट में जिस तरीके से हाइप हमारी टोम्बो मोनो पेंसिल्स की हैं, क्या वो सच में इतना ज़्यादा जो है बढ़िया तरीके से चलने वाली पेंसिल्स हैं या स्टेडलर के कंपैरिजन में लो पेंसिल हैं या कैसी हैं, राइट दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों हमारा इतना जो है पार्ट हो चुका है। अब धीरे धीरे इसमें जितनी भी डिटेलिंग और बाकी सारा काम है वो हम अपना करते हुए चलेंगे और पेंसिल को यूज़ करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों ड्राइंग अब हमारी यहाँ पर पूरी हो चुकी है, एमिनम को हम बना चुके हैं। आउटलाइन इस तरीके से कंप्लीट हो जाने के बाद अब हमारा अगला पार्ट शेडिंग का है। तो कैप से दोस्तों हम शेडिंग शुरू करेंगे और दोस्तों बने रहिए, अपडेटेड रहिएगा और Artist Deepkaran को फॉलो करते रहिए। Thank you so much.